हाई गाईज आप देख रहे हैं मौमिस्तान और मैं हूँ आपकी दोस्त नाजिया प्रेग्निंसी डाइट सीरीज जो हमने स्टाट के आए उसमें हम आज एक रेसिपी वीडियो भी लेकर आए हैं जो स्पेशली प्रेग्नेंट बुमिन के लिए हैं आज हम बनाने जा रहे है एक प्रेग्नेंसी स्पेशल पैंकेक जिसमें की इंग्रेडियोंस जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वह है स्ट्रॉबेरीज, बीट्रूट और ओट्स बेसिकली यह तिनों इंग्रेडियोंस के बहुत सारे हैं बेनिफिट्स हैं दूरिंग प्रेग्नेंसी पैंकेक निस्तिमाल ह और इसमें हमने डाले हैं strawberries जो काफी रिच होते हैं vitamin C में जो during pregnancy हमारी immunity को strengthen करने में मदद करते हैं इसके इलावा इसमें होता है folate जो की pregnancy में बहुत ही important vitamin होता है जो first trimester में specially baby के brain growth के लिए बहुत important होता है इसके लावा यह heart health के लिए और eyes के लिए भी बहुत beneficial होता है इसके लावा हमने इसमें डाले हैं beetroot beetroot एक बहुत भी nutritious superfood होता है जो rich होता है vitamin C में high fiber content होता है इसके लावा इसमें rich होता है iron में और इसमें बहुत सारे minerals जैसे की potassium and magnesium बगेरा होते हैं इसके लावा इसमें भी होता है high follet जो birth related defects जैसे की spina bifida को prevent करने में मदद करता है during pregnancy तो आए फटवर्ट से अपनी recipe स्टार्ट करते हैं बड़ वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक request यह कि अगर आपने मौमस्तान को अब तक subscribe नहीं किया और नीचे देगे बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा ताकि हमारे वीडियो आप तक regularly पहुंच सकें पैंकेक बनाने के लिए हम तीन से चार स्टाबरीज ले रहे हैं जिसके हम उपर से पत्तो को निकाल कर इसे अच्छी तरीकी से धोलेंगे हमने इक स्टाबरीज को चॉप कर लिया है और हमने एक quarter wheat root यानि एक थुकड़ा wheat root का लिया था जिसे हम चॉप कर लिया है इन सब को हम चट्नी grinder में डालेंगे हम इसमें लेंगे एक कप oats हम इसमें एक चमच चिनी ले रहे हैं आप अपने स्वादर मिसाल ले सकते हैं और इसमें आधा कप पानी डाल गए हैं इसे हम पाइन पेस्ट बना देंगे यह हमारा बैटर का पेस्ट बिल्कुल तियार हो गया है अब हम पैन गरम करेंगे और उसमें हम देसी घी थोड़ा साथ डाल कर ग्रीस करेंगे अब हम इसमें अपना वैटर पोर करेंगे और इसको स्प्रेट करेंगे एक चमच के मनदस से इसे दो मिनट तक धीनी आज पर हमने पकाना है दो मिनट बाद हम इसको फ्लिप करेंगे यानि दूसरे साइट से फिर से दो मिनट पकाएंगे दो मिनट के बाद हम फिर से साइट को फ्लिप करते हुए एक मिनट तक या जब तक ये अच्छी तरफी से होना जाए तब तक पकाएंगे जब हमारा फैंकेक हो जाए हमें से प्लेट में निकाल देंगे इसी तरह हम बाकी के बैटर के भी पैंकेक्स प्यार कर देंगे बाकी के एक बाकी केुछ झाल देंगे हमारे तयार हुए पैंकेक पर हम होमीट स्ट्रॉबरी जाम से टॉपिंग करेंगे तो हमारे डिलिशियस एंड सुपर हेल्दी पैंकेक से यार हम एंजोई कीजिए तो आई होप आपको यह पैंकेक रेसिपी पसंद आई हो इसे ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप जरूर ट्राय करें और खाएं इस प्रेगनेंट औरतों के इलावा इसे बच्चे भी खा सकते हैं और इंफाक्ट अडल्स और कोई भी खा सकता है तो आपको वीडियो अगर पसंद आए तो इससे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और मौमिस्तान को सब्सक्राइब करना ना बूलें थांकियो सो मज़ फॉर वाचिंग सीयो सूर बाबाई झाल झाल